हेलो जी, अगर आपका जोडियक साइन जेमिनाई है या सन मून राइजिंग जेमिनाई में है तो ये रीडिंग आपके लिए होगी prediction फॉर 2024 कि ये वाला साल आप लोगों के लिए कैसा रहेगा, ये वाला ईयर आप लोगों के लिए कैसा रहेगा और आप लोगों के लिए क्या मैसेजेस हैं, prediction है। आप मेरे यूट्यूब को फॉलो कर सकते हैं और मेरे आप प्रोफाइल पे आएंगे और link is given in the bio, आप मुझे वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। तो let's see Gemini आप लोगों के लिए ये वाला साल कैसा रहेगा। ओके जेमिनाई, आप लोगों के लिए एक चीज़ तो नज़र आ रही है कि आप लोगों के लिए जैसे ये न्यू न्यू ईयर स्टार्ट हो रहा है तो आप लोगों के लिए न्यू मी न्यू ईयर वाली आपकी वाइब आ रही है, तो आप कुछ डेफिनेटली नया स्टार्ट करेंगे इस साल। आप में से कुछ लोगों के लिए आपके अपने लाइफस्टाइल में, अपीयरेंस में चेंज आएगा, ठीक है। आप किस तरह से चीज़ों को देखते हैं, किस तरह से रिलेशनशिप्स, फ्रेंडशिप्स या ओवरऑल लाइफ को देखते हैं, वो काफ़ी सारी चेंजेस आपके अंदर आएंगी। प्रैक्टिकली आपकी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें आएंगी, मैच्योरिटी आएगी, आप बहुत कुछ सीखेंगे या आपने जो पास्ट में जो चीज़ें सीखी हैं आप अब उसको इस साल इम्प्लीमेंट करेंगे। आप में से कुछ लोग कुछ नया अपना बिजनेस, अपना क्रिएटिव कुछ आप स्टार्ट करेंगे जिसमें आपको बहुत खुशी होगी because you are doing it, लेकिन आपने कंसिस्टेंसी रखनी है क्योंकि आप कभी मूडी रहेंगे, कभी करेंगे, कभी उस चीज़ को नहीं कैरी करेंगे, या आप हॉट एंड कोल्ड रहेंगे, आपको समझ नहीं आएगी कि आप सही कर रहे हैं या नहीं कर रहे, लेकिन आपने उसको कंटिन्यू रखना है। कोई दो चीज़ें भी हो सकती हैं जिससे आप काफ़ी इंडिसाइसिव हो सकते हैं डिसीजन लेने में कि मैं क्या करूं या जो चीज़ मैं कर रहा हूं या कर रही हूं वो मेरे लिए ठीक है या नहीं है, तो उन चीज़ों में आप काफ़ी थोड़ा सा टाइम लगाएंगे। ओवर थिंक आप चीज़ों को कर सकते हैं, उस टाइम में आप प्रोक्रास्टिनेशन में आपका टाइम ज़्यादा स्पेंड हो सकता है, मतलब आप बहुत ज़्यादा टाइम लेंगे चीज़ों को करने में, सोचने में, और या आप काफ़ी अरसे से चीज़ों को सोच कर रहे हैं सोचने का, लेकिन आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं। तो इस साल में वो टाइम है कि आप अपने आप को, जो आप काफ़ी अरसे से कोई चीज़ करना चाहते थे क्रिएटिव, या जो चीज़ आपको ऑलरेडी आपको लगता है कि आपके अंदर एक गॉड गिवन बर्थ है, टैलेंट है, जो आपने ऑलरेडी आपके अंदर एक कोई चीज़ है जो आप करके दिखाना चाहते हैं, do it, stop wasting your time. आप में से काफ़ी सारे लोग जो लोग सिंगल हैं उन लोगों के यहाँ पे स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं, मतलब maybe you will fall in love, या आप किसी ऐसे इंसान को मिलेंगे जिसके साथ आपका hot and cold, inconsistent, mood moody type of relationship, ups and down रहेंगे इस इंसान के साथ। आप किसी न्यू पर्सन को भी मिलेंगे इस साल, ठीक है। कोई ऐसा इंसान जो आपकी लाइफ में आएगा, काफ़ी चेंजेस लेके आएगा। um, शादी होने के भी यहाँ पे चांसेस हैं, ठीक है। आ, अगर आप अपनी पसंद की शादी करना चाहते हैं या लव मैरिज जैसे जिसे कह सकते हैं, या अपनी पसंद का पार्टनर, उसमें थोड़ा सा डिफिकल्टी होगी, लेकिन जिन लोगों के लिए अरेंज मैरिज होगी उनके स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं यहाँ पे शादी हो जाने के इस साल, ठीक है। या आप कंफ्यूज रहेंगे कि मैं क्या करूँ क्या ना करूँ, मुझे क्या करना चाहिए, क्या मुझे अपनी पसंद से करना चाहिए या पेरेंट्स की मर्ज़ी से करना चाहिए, तो उस मामले में भी आप थोड़ा सा टाइम ले जाएंगे, फिर आपको समझ नहीं आएगी कि मैं क्या करूँ, ये चीज़ लग रही है, कन्फ्यूजन लग रहा है आपको, ठीक है। तो अपना माइंड वेरी क्लियर रखें कि आपको क्या करना है, आप क्या चाहते हैं, किस तरफ अपनी माइंड को एक ही डायरेक्शन में रखें, तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं, जिसकी वजह से आपकी लाइफ में कंफ्यूजन होगी और आप चीज़ें कंफ्यूज कंफ्यूजन में आप अट्रैक्ट करेंगे।
और आपको क्लैरिटी चाहिए, अपना विजन बिल्कुल क्लियर रखें कि आपको क्या करना है। आप में से कुछ लोग सेल्फ लव आपका इस इस साल जो आपके अंदर ग्लो अप आएगा, जो आपके अपेयरेंस में या लाइफस्टाइल में चेंज आएगा, वो डेफिनेटली आपको काफ़ी सारे लोग कॉम्प्लीमेंट करेंगे और हो सकता है आप काफ़ी सारे पार्टनर्स भी अट्रैक्ट करें, ऑप्शंस और चॉइसेस आपके पास हो सकते हैं। आप काफ़ी क्रिएटिव भी फील करेंगे इस साल। जो लोग क्रिएटिव फील्ड से हैं या सोशल मीडिया से हैं या कुछ अपना करते हैं, या अगर आपका कोई अपना बिजनेस है या आपको ऑलरेडी एक प्रोफेशनल वर्क या जॉब में है, तो ऑब्वियसली आपको उसमें प्रोग्रेस नज़र आएगी। और जो लोग जॉबलेस हैं उनको जॉब यहाँ मिलने के स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं, ठीक है। स्टूडेंट्स के लिए ये वाला साल अच्छा रहेगा। यहाँ पे आ, कुछ लोगों के लिए जो मैरिड है उनके लिए प्रेगनेंसी के चांसेस हैं, यहाँ पे नज़र आ रहा है, maybe you will conceive a baby, आपको गुड न्यूज़ मिल सकती है, ठीक है। बट ओवरऑल ये साल आप लोगों के लिए मूडी रह सकता है, काफ़ी चीज़ें आपके मूड पे डिपेंड करेंगी, आप किस तरह से चीज़ों को हैंडल करते हैं, डील करते हैं। और रिलैक्स रहिए आप, क्योंकि जिन चीज़ों के बारे में आप जितना सोचेंगे वो उतनी डिले होती जाएंगी। बस चॉइस भी हो सकती है पार्टनर्स में, दो लोगों में से किसी की चॉइस, या अगर अगर आप जिस इंसान के साथ डील करें शायद उनको चूज़ करना है, तो इसमें आपका कोई कसूर नहीं है, इसमें आपकी आपने कुछ नहीं करना, तो ये उनकी चॉइस है, उनका डिसीजन है, उनको लेने दें, फोर्स नहीं करेंगे आप, ठीक है। अगर वो आपको नहीं भी चूज़ कर पा रहे या डिफ़िकल्ट हो रहा है उनके लिए, तो आप उनको टाइम दें, स्पेस दें, या अगर आपको थोड़ा सा टाइम चाहिए तो आप सोच लें कि आपको आपके लिए कौन बेस्ट है, क्या सही है, कौन सा ऑप्शन ठीक है, कौन सी चॉइस आपके लिए ठीक है, चाहे इट्स पर्सनल, प्रोफेशनल और समथिंग रोमांटिक। ओवरऑल आपको सक्सेस मिलेगी इस साल, कोई सरप्राइजेज या गिफ्ट्स भी आपको मिल सकते हैं, आपके लिए कुछ सरप्राइजेज भी हैं ऊपर वाले की तरफ से, तो कुछ चीज़ें ऐसी भी होंगी जो आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे, आप सरप्राइज हो जाएंगे, सक्सेस आपको मिलेगी, रिवॉर्ड मिल सकता है, अचीवमेंट कोई है जो आप सेलिब्रेट करेंगे इस साल, ठीक है। आप में से काफ़ी सारे लोगों के लिए ये वाला साल आपका फोकस जो है वो आपकी अचीवमेंट और सक्सेस पे होना चाहिए। अगर आप कुछ बिल्डअप करना चाहते हैं, कुछ अपना क्रिएटिव करना चाहते हैं, तो ये बहुत अच्छा साल है आप लोगों के लिए। अपना टाइम वेस्ट करना बंद कर दें और जितना आप सोचेंगे उतना ही आपके लिए चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड होती जाएंगी। So good luck.